इस लेक्चर में स्टैट्यूटरी बेल के बारे में डिस्कस करेंगे। बेल को हिंदी में बोलते हैं जमानत। जमानत का मतलब है जैसे मान लो पुलिस किसी आदमी को गिरफ्तार करती है और कोर्ट में पेश करती है तो उसे जमानत दी जाती है कि केस तो उस पर चलता रहेगा, उसे गिरफ्तार नहीं रखा जाएगा और उसे जमानत दे दी जाती है, यानी कि बाहर रह के, जेल से बाहर रह के वो केस लड़ता है अपना। तो ये स्टैट्यूटरी बेल क्या है, अभी रिसेंटली न्यूज में क्यों है? देखो पहले जानेंगे न्यूज में क्यों है। न्यूज में इसलिए है, जो नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है या national investigation agency NIA shortcut में बोलते हैं एनआईए, इसने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया बॉम्बे हाई कोर्ट के ऑर्डर के अगेंस्ट, क्योंकि इसने एक एडवोकेट और एक्टिविस्ट हैं सुधा भारद्वाज, उनको ये बेल ग्रांट किया है, अभी स्टैट्यूटरी बेल दी है। इस वजह से ये सुप्रीम कोर्ट में गए हाई कोर्ट के डिसीजन के अगेंस्ट। क्या है ये बेल ऑर्डर? कोर्ट ने देखो निया कोर्ट है जो अलग, ये देखो जो निया एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है जो टेररिज्म रिलेटेड या कोई और करप्शन रिलेटेड ऐसे चार्ज किसी पर लगे होते हैं, मेनली टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए काम करती है, तो उसके लिए ये इन्वेस्टिगेशन जांच वगैरह करती रहती है ये एजेंसी। तो ये एजेंसी कोर्ट भी बने हुए हैं, तो इस कोर्ट को डायरेक्ट किया था बॉम्बे हाई कोर्ट ने कि जो रिलीज है ये आप 8 दिसंबर तक ये कंडीशन तैयार करो, डिसाइड करो। बल्कि देखो जो ये हैं एक एक्टिविस्ट सुधा भारद्वाज, इनको तो बेल दे दी, Default Bail दे दी, लेकिन बाकी के जो अदर 8 पर्सन और थे उनको बेल का फायदा नहीं दिया, उनको बेल नहीं दी, इसलिए इस डिसीजन के अगेंस्ट गए। यानी कि केस हाईलाइट करता है कि ये कोर्ट के पास देखो डिटरमाइन करने की पूरी पावर होती है कि किसको बेल देनी है स्टैट्यूटरी बेल और किसको नहीं देनी है, डिनाई करनी है, किसको मना करना है। लेकिन फिर भी देखो जो बेल है वो इनडिफिजिबल राइट है, यानी कि ये ऐसा अधिकार है कि मना नहीं कर सकता कोर्ट, बेल दे ही सकता है। एक्सेप्शनल केसेस में कोई ऐसा केस है कि उसको अगर जो आदमी है उसको छोड़ा तो वो समाज के लिए नुकसान हो सकता है, उस केस में ही कोर्ट बस उसे बेल नहीं देता है, वरना उसे बेल देना ही पड़ता है। तो ये स्टैट्यूटरी बेल है क्या, क्या है स्टैट्यूटरी बेल और किस में इसके प्रोविजन है? जो स्टैट्यूटरी बेल है ये Default Bail के नाम से भी जानी जाती है या स्टैट्यूटरी बेल भी बोलते हैं, जमानत। ये राइट टू बेल है, एक किसी आदमी का जो अरेस्ट हुआ है, गिरफ्तार हुआ, उसके पास ये अधिकार होता है जमानत का कि वो जमानत पे कुछ फीस होती है, फीस देने के बाद वो छूट सकता है और बाहर से बिना जेल में रहे हुए केस लड़ सकता है। इसमें पुलिस अगर मान लो इन्वेस्टिगेशन करने से फेल हो जाती है, पुलिस को टाइम दिया जाता है भाई साहब, जब भी गिरफ्तार करती है तो कोर्ट पुलिस को टाइम देता है कि इतने घंटे के अंदर अंदर या इतने दिन के अंदर अंदर आपको जांच करनी है कि जो इस पे चार्ज लगे, आरोप लगे, वो सही है या गलत है। अगर पुलिस उस टाइम पीरियड में वो जांच नहीं कर पाती है तो उस केस में उसको क्या है, या तो उस पर्सन को बेल दे दी जाती है या उसे जुडिशियल कस्टडी में रखा जाता है। तो ये केस होते हैं। देखो ये पीरियड क्या है, उस केस में डिफाइन होते हैं जब इन्वेस्टिगेशन नहीं पूरी होती है। ये जो सेक्शन दिया हुआ है इसका, जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, ये एक कानून है, इसमें सेक्शन 167 क्लाउज 2 है, ये स्टैट्यूटरी बेल के बारे में बोलता है। अगर मान लो पुलिस 24 घंटे के अंदर अंदर इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पाती है, यानी कि पूरी जांच कंप्लीट नहीं कर पाती है, तो उस केस में पुलिस उसको कोर्ट में पेश करेगी। जो भी सस्पेक्ट है जिस पे ये आरोप लगाए जा रहे हैं, मान लो इसने कोई गुनाह किया, अपराध किया, क्राइम किया, तो उसे 24 घंटे के अंदर अंदर कोर्ट के सामने पेश करेगी। अब कोर्ट इस केस में उसकी डिस्क्रिप्शन है कि वो उसे पुलिस कस्टडी में भी रख सकता है या जुडिशियल कस्टडी में। तो ये पुलिस कस्टडी और जुडिशियल कस्टडी में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है? देखो अगर कोर्ट कहे कि ये पर्सन पुलिस कस्टडी में रहेगा तो वो जो थाने होते हैं ना, लॉकअप, रीजनल लॉकअप होते हैं थाने, तो पुलिस के थाने में रहेगा। लेकिन अगर जुडिशियल कस्टडी की बात कही तो फिर वो रहेगा मजिस्ट्रेट के अंदर, जिसने भी केस सुनाया है मजिस्ट्रेट के अंदर, यानी कि डिस्ट्रिक्ट में मान लो कोई जेल होगी, जेल और थाने में अंतर है। थाना होता है छोटे लेवल पे, जैसे मान लो अपराधी को गिरफ्तार किया जाता है तो 24 घंटे के अंदर अंदर कोर्ट में पेश करना रहता है, उस टाइम तक वो थाने में कैद रहता है, लॉकअप में, लॉकअप कह सकते हैं। लेकिन जेल रहता है कि बड़ी, जहाँ पे कैदी अपराधी जो डिक्लेयर होते हैं या उन पे केस चलता रहता है उसमें कैद किए जाते हैं। तो उसे जो कोर्ट का जज है वो पुलिस कस्टडी में भी रख सकता है, जुडिशियल कस्टडी में भी रख सकता है। ये जो सेक्शन है ये इसमें ये भी है कंसर्न कि जो टोटल पीरियड है वो कितने पर्सन को कितने पीरियड तक रखना है जुडिशियल कस्टडी में या पुलिस कस्टडी में। उसमें अगर मान लो जब पुलिस कस्टडी में रहता है तो वो रिमांड पे रहता है, पुलिस रिमांड पे रखती है, उससे पूछताछ करती है और उस समय तक इन्वेस्टिगेट करती है, तब तक वो चार्ज शीट फाइल ना कर दे। चार्ज शीट का मतलब है जैसे पुलिस को पूरी इन्वेस्टिगेशन पूरी कंप्लीट कर दे पुलिस को और ये पता लग जाए कि हाँ इस बंदे ने केस किया है नहीं किया है, तो वो चार्ज शीट फाइल करती है, मतलब कोर्ट में अप्लाई करती है कि इसके खिलाफ केस चलाया जाए या नहीं चलाया जाए। चार्ज शीट इन्वेस्टिगेशन करने के बाद तब तक वो कस्टडी में रहेगा, पुलिस कस्टडी में या जुडिशियल कस्टडी में। बहुत सारे ऐसे ऑफेंसेज हैं, ऐसे अपराध हैं जिनके लिए मैक्सिमम 60 दिन दिए जाते हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए। तो पुलिस को कोर्ट में फाइनल रिपोर्ट देनी पड़ती है 60 दिन के अंदर अंदर इन्वेस्टिगेशन जांच करने के बाद। लेकिन कुछ बहुत सारे केस ऐसे होते हैं जिनमें जेल टर्म डेथ होती है कि उन्हें डेथ की सजा दी जाएगी, फांसी दी जाएगी। ऐसे केस अपराध, जैसे मान लो किसी ने मर्डर किया हो या किसी का रेप किया हो, बहुत सारे ऐसे केस हैं, हीनस क्राइम किया हो, बहुत ही जघन्य अपराध किया हो, या ऐसे जिनमें लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजा है, ऐसा क्राइम क्या है जिनमें आजीवन कारावास हो सकता है, ऐसा जिनमें जेल टर्म 10 साल या उससे ज़्यादा की उसे कैद हो सकती है, तो उनके लिए 90 डेज दिए जाते हैं उस पुलिस को, यानी कि पुलिस को 90 डेज दिए जाते हैं इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कि इतने इतने दिन में आप जांच करके लेके आओ।
अगर और वर्ड में बोलें, अगर मान लो मजिस्ट्रेट क्या है 60 या 90 डेज के अलावा ये और जुडिशियल रिमांड पे नहीं रख सकता किसी भी पर्सन को, ऑथराइज नहीं कर सकता पुलिस को, फिर उसे बेल देनी ही पड़ती है। तो इन्वेस्टिगेशन अगर कंप्लीट नहीं होती है तो कोर्ट क्या है, बेल देता है पर्सन को, जमानत पे छोड़ देता है कि भाई साहब वो अब जमानत पे रहेगा, आप इन्वेस्टिगेशन करते रहो, केस चलाते रहो, लेकिन वो जमानत पे रहेगा। चाहे वो पर्सन प्रिपेयर है जमानत लेने के लिए, उसने बेल की पहले से अर्जी दे रखी है, तो कोर्ट उस केस में जमानत देगा। तो मैक्सिमम 90 डेज, 60 या 90 डेज के लिए ही उसे रिमांड पे रखा जा सकता है। तो यही था इसके बारे में।